हेलो बच्चा लोग, तो Homologous और Analogous Organ जो हम लोग flash cards के हेल्प से यहाँ पे समझेंगे, ये थ्योरी और प्रैक्टिकल में दोनों में ही ये टॉपिक आपका दिया हुआ है। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए, ये Homologous Organ, अ, एनिमल्स के केस में डॉल्फिन का फोरलिम है और, अ, ये इसका डायग्राम दिया हुआ है, ठीक है, इधर डायग्राम है इस flash cards में। तो आपको पता होगा कि Homologous Organ ऐसे ऑर्गन होते हैं जो दिखने में तो एक जैसे होते हैं, मतलब उनकी ओरिजिन एक जैसी होती है, बट फंक्शन जो है वो अलग करते हैं, अलग-अलग फंक्शन है और रिप्रेजेंट करते हैं डाइवर्जेंट इवोल्यूशन को। ये आपको ध्यान में रखना है कि ये डाइवर्जेंट को रिप्रेजेंट करेंगे, ना कि कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को। प्लांट हो चाहे एनिमल्स, दोनों में ही ये चीज़ें मिलेंगी। इसके अलावा अगर आप Homologous Organ और देखना चाहें तो उसके अलावा मैं और दिखा रहा हूँ। जैसे Homologous Organ में बर्ड्स फॉरलिम्ब हो गया, ठीक है। अब इसका अगर आप स्ट्रक्चर देखिए, इस तरह से मैं दिखाता हूँ, थोड़ा सही क्लियर होगा, ठीक है। देन इसके बाद ह्यूमन फोरलिम्ब हो गया, ह्यूमन फोरलिम्ब जहाँ पे बोन्स, जो फोरलिम्ब की जो बोन्स हैं उनका जो स्ट्रक्चर है और जो उनका नाम है वो दोनों सभी जगह पे एक जैसा मिल रहा है। एक्चुअल कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो आप ये देखिए, इसी तरह से हॉर्स में भी है, ठीक है, डिफरेंट फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। चीता में एनसीईआरटी में तो खैर चीता वगैरह दिया हुआ है, वेल का दिया हुआ है, हमारे पास जो यहाँ पे अवेलेबल है वो चीज़ मैं शो कर रहा हूँ आपको। इसी तरह से बैट फॉर लिम्ब, ठीक है, शायद ये बैट का मैंने दिखाया भी था, कौन सा था, बैट का नहीं था, ये किसका था, बर्ड का, बर्ड फोर लिम्ब, होमो, Homologous में ही इंडिकेट कर रहे हैं। इसी तरह से ये इतने स्ट्रक्चर जो हैं हमारे, ये Homologous को इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग, अ, Analogous को भी देख लेते हैं। प्लांट का दिखे रह गया तो उसको भी देख लेते हैं। जैसे बोगनवेलिया का थॉर्न जो है और, अ, दूसरा है कुकुरबिटा का जो टेंड्रिल है, उसका ओरिजिन देखा जाए तो सिमिलर है लेकिन फंक्शन अलग-अलग है, है ना। थॉर्न का काम क्या है, प्रोटेक्शन करना, एक कांटे की तरह से होता है, इसका काम क्या होता है, प्रोटेक्ट करना। वहीं टेंड्रिल का काम क्या है, सपोर्ट करना, यानी क्लाइंबिंग में मदद करना। ये देखिए टेंड्रिल दिया हुआ है कुकुरबिट्स का, कुकुरबिटी, बिटेसी फैमिली से आते हैं ये प्लांट्स, और ये थॉर्न है बोगनवेलिया का। तो हम लोगों ने यहाँ पे Homologous के बारे में पढ़ लिया। Homologous क्या है, अ, ये रिप्रेजेंट करता है एक तरह से कॉमन एंसेस्ट्री को, राइट। बट, अ, डाइवर्जेंस के थ्रू यहाँ पे डिफरेंट नीड के अकॉर्डिंग, अ, डिफरेंट फंक्शन ये ऑर्गन परफॉर्म करते हैं। तो होमोलॉगी का पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होगा कि ये कॉमन एंसेस्ट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, फंक्शन यहाँ पे डिफरेंट होता है, इनकी ओरिजिन और एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर सिमिलर होता है, राइट। तो ये तीन मेन पॉइंट है, आपको जैसे ही अगर स्पॉटिंग में या एग्जाम में आता है तो फटाफट इसको लिखना शुरू कर देंगे। ओके, अब analogy पे आते हैं। तो analogy क्या है, जहाँ पे मैं पहले ही तीन पॉइंट बोलता हूँ कि स्ट्रक्चर डिफरेंट होगा लेकिन फंक्शन क्या होगा, सिमिलर होगा, है ना। स्ट्रक्चर और जो ओरिजिन है वो डिफरेंट होगी उस ऑर्गन की, लेकिन फंक्शन सेम होगा। तो ये रिप्रेजेंट करता है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को, ठीक है। जैसे कि आई ऑफ ऑक्टोपस और आई ऑफ ह्यूमन बीइंग अगर हम लोग देखें, दोनों को मैं चेंज करके भी आपको दिखाता हूँ, दोनों में आपको सिमिलरिटीज़, एनाटॉमिकली सिमिलरिटीज़ नहीं बट फंक्शनली क्या है, बोथ आर सिमिलर माना जाता है ना, कि इनका फंक्शन क्या है, सिमिलर है। हो सकता है कि इनके ओरिजिन सेम नहीं है और स्ट्रक्चर सेम नहीं है, लेकिन काम एक ही तरह से करते हैं, इसीलिए रिप्रेजेंट करते हैं कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को। मैं थोड़ा सही से लगा देता हूँ इस तरह से, ये इसका स्ट्रक्चर हो गया, this is the eye of human, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है आई ऑफ ऑक्टोपस को, राइट। इसी तरह से विंग्स ऑफ बर्ड और विंग्स ऑफ बटरफ्लाई, ठीक है। देखिए बार बार बोल रहा हूँ, analogy में एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग, मॉर्फोलॉजी को नहीं कंसिडर कर रहे हैं। एनाटॉमिकली ये डिफरेंट होते हैं, इनके ओरिजिन डिफरेंट होती है, लेकिन फंक्शन सेम करते हैं। तो wings of butterfly, wings of bird, ये भी एक एग्जाम्पल है। दोनों को मैं इस तरह से भी दिखा देता हूँ आपको, राइट। प्लांट्स में भी हम लोग एनालॉगस का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, पोटैटो स्टेम ट्यूबर, ठीक है, और स्वीट पोटैटो रूट ट्यूबर। तो दोनों का काम ही क्या है, फूड को स्टोर करना। हालांकि ये मॉडिफिकेशन डिफरेंट स्ट्रक्चर के हैं, एक स्टेम का है, दूसरा रूट का है, लेकिन फंक्शन क्या है, सेम है। तो अगेन कन्वर्जेंट इवोल्यूशन को। इसके अलावा आप डॉल्फिन और पेंगुइन में भी आप जब पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा कि वो analogy को रिप्रेजेंट करते हैं। जो फ्लिपर्स होते हैं एनिमल्स के केस में, वो मेरे पास है नहीं flash cards नहीं तो मैं वो भी आपको रिप्रेजेंट कर देता। अगेन मैं इसको इस तरह से आपको दिखा देता हूँ। ये पोटैटो ट्यूबर हो गया और ये स्वीट पोटैटो हो गया। तो ये एनालोगस और Homologous का flash cards के थ्रू आपको रिप्रेजेंटेशन था, समझ में आ गया होगा।